आज का फ्रेंड टॉपिक है एक बहुत ही सुपर ड्रिंक। फ्रेंड ठंडी के मौसम में हमारा जो शरीर का जो इम्यूनिटी पावर है ना कम होने लगता है, धीरे धीरे हमें खांसी होने लगती है, सर्दी हो जाती है, शरीर में दर्द दर्द सा रहता है, हड्डियाँ भी लगता है कि जैसे कि कमज़ोर होने लगता है। तो हमें ठंड के मौसम में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत है, ऐसा ड्रिंक पीने की ज़रूरत है जो हमारे शरीर को ताकतवर बनाए रखे। तो फ्रेंड मैं आज उसी ड्रिंक का आज रेसिपी बताने जा रही हूँ कि किस तरह से यह ड्रिंक बना करके हम अपने हड्डियों को मजबूत बना सकते हैं। आँखों की रोशनी के लिए यह ड्रिंक बहुत उपयोगी है फ्रेंड, इसे ज़रूर पीजिए, बच्चों को दीजिए, हमारे शरीर को ताकत देता है, इंस्टेंट ताकत देता है फ्रेंड, और एनर्जी भरपूर दे देता है। यह फ्रेंड हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत मददगार साबित होता है, तो ओल्ड लोगों को ज़रूर लेना चाहिए। तो इसे बूढ़े, बच्चे, जवान सभी पी सकते हैं। तो चलिए प्रोसेस बताती हूँ फ्रेंड कैसे। ये हमारे पास खजूर है, तो खजूर को ले लेना है। तो मैंने यहाँ पे खजूर को कम से कम चार से पाँच खजूर मैं लूँगी। यहाँ पे आप डेट से भी बना सकते हैं, सूखा वाला जो आता है ना उसे भी बना सकते हैं। मैं खजूर से बना रही हूँ। तो ये जो खजूर है ना फ्रेंड, उसे ले लेना है, चार से पाँच खजूर ले लेना है। खजूर हमारे जो खून की कमी शरीर में हो जाता है ना, बहुत अच्छा रहता है उसके लिए, वो खून की कमी को दूर करता है, तुरंत हमारे शरीर में खून की आ, मात्रा को बढ़ा देता है, जिससे हमारा हड्डियाँ, आंखों की कमजोरी वगैरह जो भी रहता है प्रॉब्लम फ्रेंड, वो सही होता है। तो देखिए इस तरह चार से पाँच खजूर मैं एक गिलास में ले लेती हूँ। अब मैं इसमें गर्म दूध को डालूंगी। तो गर्म पहले हम लोग दूध कर लेते हैं फ्रेंड। तो मैं यहाँ पे देखिए एक गिलास दूध सस्पेन में एक बर्तन में कर लेती हूँ। तो ज़्यादा नहीं खौलाना, यदि पहले से खौला हुआ है तो वार्म करेंगे फ्रेंड, नहीं तो इसे खौला देंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ज़्यादा एकदम खौलता हुआ नहीं डालना है। तो देखिए इस तरह हमारा दूध वार्म हो चुका। अब हम लोग खजूर में, यानी कि खजूर वाला गिलास में ये दूध को डाल देंगे और इसे रात भर के लिए छोड़ देना है। तो फ्रेंड इसे हमें रात भर के लिए छोड़ देना और सुबह में इसे यूज करना है। तो आप इसे चार पाँच घंटे बाद भी यूज कर सकते हैं, दिन में सुबह में डाल दीजिए, चार पाँच घंटे के बाद आप इसे पी सकते हैं। तो देखिए इस तरह से गर्म दूध मैं इसमें डाल दी हूँ। अब चार पाँच घंटे इसलिए फ्रेंड कि खजूर का जितना भी जो गुण पदार्थ होता है ना, उसका ये दूध में पूरा मिक्स हो जाना चाहिए। और चार पाँच घंटा के बाद फ्रेंड उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। यदि चाहें तो हल्का गर्म भी कर सकते हैं, वार्म हल्का उसमें हल्दी डाल देंगे और इसी ड्रिंक को पीना है। यह हमारा ड्रिंक बहुत अमेजिंग ड्रिंक हो चुका है, जो आ, सुपर पावर वाला जो बोलते हैं ना ड्रिंक फ्रेंड, जो हमारे अंदर पूरा शक्ति भर देता है, वो ड्रिंक बनके तैयार हो चुका है। सर्दियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, सर्दी में ज़रूर पीना चाहिए फ्रेंड। इसे बच्चों को पिलाइए, ज़रूर पिलाइए, खुद पीजिए ताकि आपका हड्डी कमज़ोर हो। हमारी हड्डी लेडीज़ को कमर में दर्द हो जाता है ना हड्डी का, उसे ज़रूर पीना चाहिए, हम लेडीज़ को ज़रूर पीना चाहिए।
तो फ्रेंड, यह रेसिपी आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और इसे पंद्रह दिन आप पी के देखिए, जो भी शरीर का दर्द होगा ना फ्रेंड, वो छू मंत्र हो जाएगा, गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड, यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा वीडियो को एंड बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा फ्रेंड, ताकि आने वाले हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड, इस ठंडी के मौसम में इसे ज़रूर शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड, दूसरों को भी इसका रिक्वायरमेंट है। तो फिर से मिलते हैं फ्रेंड नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।